एम्प्रेस ट्रिपल फाइव टैरो बोलते हैं, कोई कोई बोलता है कि टैरो इतना वर्क नहीं करता कंपेयर टू astrology. सिर्फ कुछ गिने चुने लोग हैं जो असली टैरो और असली astrology के बारे में जानते हैं। जो जानते हैं असली astrology और टैरो के बारे में, वो ये नहीं बोलेंगे कि ये चीज़ काम करती है और ये चीज़ काम नहीं करती, क्योंकि वो ये समझ लेते हैं कि ये सिंपली एक विद्या है, एक साइंस है, और साइंस को जो है जब आप ठीक से अप्लाई करोगे तो उसके रिजल्ट आएंगे। तो astrology कोई ऊपर नहीं हो जाती, ना टैरो जो है नीचे हो जाता है, ना टैरो ऊपर हो जाता है, ना astrology नीचे हो जाती है। दोनों के अपने जो हैं ढंग है करने के, सही तरीके हैं। जितनी astrology कारगर है उतनी ही टैरो भी कारगर है। इनफैक्ट अगर मैं अपने मेरा अगर मैं अनुभव कहूँ तो astrology मेरे लिए जो है मुझे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगी as compare to tarot. Tarot में आप सिंपली जो है ऊर्जा के तल पे जो है बहुत जल्दी जो है कनेक्ट कर जाते हैं, लेकिन astrology में उसमें कैलकुलेशंस बेस्ड है, लेकिन वो सही कैलकुलेशंस करने वाला व्यक्ति बहुत कम है। तो अगर हम कंपेयर करें astrology और टैरो को, तो टैरो की पॉसिबिलिटी ज़्यादा जो है अच्छी निकलेंगी एज कंपेयर टू अपना astrology के बजाय। Astrology जो है उसको अगर हम सही अगर हम उसको सही ढंग से अगर हम कर सकें तो ऑफ कोर्स वो भी काम करती हैं, और सही ढंग से अगर हम टैरो को कर सकें तो टैरो भी काम करता है। और जो भी इस स्ट्रीम को देख रहे हैं, इससे पहले मैंने एक मूवी की बात करी थी जिसमें हमने ब्रेन की जो है हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी की बात करी थी। वो मूवी का नाम है द लूसी, लूसी नाम है मूवी का। एंड उसको उस मूवी के अंदर ये खास बात है जिसमें जो मैंने बात करी थी पीछे कि हमारे जो ब्रेन की जो कैपेसिटी, जितना हम यूज़ करते हैं ब्रेन को, वो सिंपली दो या तीन परसेंट है। और आइंस्टीन जैसे व्यक्ति जो हैं, जो साइंटिस्ट हैं, उन उनकी ब्रेन की कैपेसिटी मैक्सिमम छः से दस परसेंट वो यूज़ कर पाते हैं। सिर्फ एक बुद्ध पुरुष, सिर्फ एक एनलाइटेंड व्यक्ति एक ऐसी स्थिति में है जहाँ पे वो अपने हंड्रेड परसेंट ब्रेन को जो है इस्तेमाल कर पाता है। तो इस मूवी के अंदर उस बात की थोड़ी झलक मिलती है। मूवी का नाम है लूसी, और ये प्रॉब्ली आप नेटफ्लिक्स पे भी देख सकते हो, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल होगी।